Hello dear student, welcome to my YouTube channel Lakshya navy and force में। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, समय ना बर्बाद करते हुए देखते हैं वीडियो क्या होने वाली। अब वीडियो क्या है आपका कम्प्लीटली previous year question है, ध्यान समझिएगा, क्वेश्चन यहाँ से आपके एग्जाम में आने वाले हैं, तो वीडियो एंड तक देखिएगा, आपका प्रॉफिट होने वाला। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो क्या है पहला क्वेश्चन आपके सामने, कहता है निम्नलिखित में से किसका ऑक्साइड लाल लिटमस को नीला कर देता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर आपको बताना है। तो यहाँ पे अगर आपने ऑप्शन फर्स्ट चुना है मैग्नीशियम, तो राइट आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम का ऑक्साइड MgO, याद रखिएगा MgO क्या होता है, वो लाल लिटमस को नीला कर देता है, क्योंकि MgO क्या होता है, क्षारीय होता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं, ध्यान समझिएगा। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड कहता है निम्नलिखित में से क्या सबसे अधिक संपीड्य है, तो आपको राइट आंसर बताना है। तो इसके लिए अगर आपने ऑप्शन सी चुना है गैस, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका सबसे क्या है संपीड्य, जो सबसे अधिक संपीड्य है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसको दे दीजिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट हो सकता है एग्जाम के लिए। तो क्या हो गैस है। पीडीएफ पाने के लिए आप क्या है अपना नंबर व्हाट्सएप कर सकते हैं कमेंट में, मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ चलते हैं, कहता है डैश गैस पृथ्वी से दीर्घ तरंग अवरक्त विकिरण अवशोषित करती है और पुनः पृथ्वी की ओर उत्सर्जित करती है। तो कौन सी गैस है, कौन सी तरंग है या कौन सी गैस है। तो थर्ड की बात करें, अगर आपने ऑप्शन बी चुना है ग्रीन हाउस, तो राइट आंसर है ग्रीन हाउस गैस जो है पृथ्वी से दीर्घ तरंग और मतलब अवरक्त विकिरण को अवशोषित करके पुनः पृथ्वी क्या है पहले तो अपना अवशोषित कर लेगी, फिर क्या है पहले तो अवशोषित करेगी, अवशोषित कर लेगी, फिर उसके बाद रिफ्लेक्ट कर देगी, जाओ। ये होता है ग्रीन हाउस की कार। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, question number question four important है, कहता है ब्लूटूथ का आविष्कार किसने किया था, तो राइट आंसर यहाँ से आपको बताना है। तो यदि आपने ऑप्शन सी चुना है डॉक्टर चाप हार्टसेन, राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर चाप जाप सॉरी जाप हार्टसेन ने क्या है ब्लूटूथ का आविष्कार किया था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, याद रखिएगा सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एग्जाम ऑफ व्यू से। क्वेश्चन फोर कहता है मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन सी है, तो राइट आंसर आपको बतानी है यहाँ से। तो क्या है अगर आपने ऑप्शन डी चुना है फेम्यूर नहीं, यहाँ फीमर होना चाहिए, क्या होना चाहिए फीमर, याद रखिएगा फीमर जो हड्डी है वो क्या है सबसे लंबी हड्डी है, जो जांघ की हड्डी जिसे बोलते हैं मनुष्य शरीर का, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, कहता है बीजांड द्वारी सिरे के ठीक विपरीत डैश होता है जो बीजांड के आधारी भाग का प्रतिनिधित्व करता है, तो राइट आंसर आपको बताना है।
तो क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, अगर आपने ऑप्शन सी चुना है निभाग तो राइट आंसर हो जाएगा बीजांड द्वारी सिरे के ठीक विपरीत क्या है निभाग होता है, जो बीजांड के आधारी भाग का प्रतिनिधित्व करता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने है, देखिएगा। पीडीएफ पाने के लिए क्या है, आप अपना नंबर व्हाट्सएप कर सकते हैं कमेंट में, तो मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे दिन में दो practice set प्लस मैथ की वीडियो आपको मिलने वाली है कल से। अभी ये दो वीडियो पड़ी है, आप जाके वीडियो देख भी सकते हैं। कहता है एकल कोश की प्राणियों में जीवन की समस्त जैविक क्रियाएं जैसे पाचन, श्वसन और जनन कितनी कोशिकाओं द्वारा किया जाता है? तो राइट आंसर आपको बताना है। तो यदि आपने ऑप्शन फर्स्ट चुना है वन, तो राइट आंसर याद रखिएगा पाचन, श्वसन, जनन ये तीनों क्या है एक ही कोशिका द्वारा किया जाता है। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, देखिएगा। कहता है दर्पण जैसे चिकने पृष्ठ से होने वाले परावर्तन को डैश परावर्तन कहते हैं। तो दर्पण जैसे चिकने पृष्ठ से होने वाले परावर्तन को कौन सा परावर्तन कहते हैं? राइट आंसर आपको बताना। तो इसके लिए अगर आपने ऑप्शन फर्स्ट चुना नियमित, तो राइट आंसर हो जाएगा दर्पण। याद रखिएगा दर्पण से चिकने पृष्ठ से होने वाले परावर्तन, फिर परावर्तन मतलब उसी दिशा में, इसको कहते हैं नियमित परावर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने, नाइन आपके सामने है। कहता है प्रतिरोध को मापने की इकाई, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे अगर आपने ऑप्शन फर्स्ट चुना ओम ने, तो राइट आंसर है प्रतिरोध के मापने की इकाई क्या है, ओम है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, देखते हैं क्या है। टेन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखिएगा। कहता है निम्नलिखित में से कौन सा I F if कथन के तीन अलग अलग प्रकारों में से एक नहीं है। इसमें बताना है कौन एक नहीं है। तो यदि आपने ऑप्शन सी चुना इफ के साथ एंड, तो गलत हो जाएगा, इफ हो जाएगा, if else हो जाएगा, if else if else हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं। कहता है पेट, पी ई टी मतलब पेट मतलब पी ई टी एक बहुत सुपर सुपरिचित प्रकार का है, प्रकार का डैश है, इसका उपयोग बोतल बनाने के लिए किया जाता है। तो क्या होगा राइट आंसर आपको बताना है। तो उसके लिए अगर आपने ऑप्शन क्या है सी चुना है पॉलीएस्टर, तो राइट आंसर हो जाएगा पॉलीएस्टर एक बहुत सुपरिचित पर, मतलब पेट का एक बहुत सुपरिचित प्रचार है जो क्या है पॉलिएस्टर है, जिसका उपयोग क्या है बोतल बनाने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। वहीं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें, कहता है निम्नलिखित में से कौन सी ऑक्सीजन से भारी होती है? तो कौन सी मतलब इसमें से गैस।
तो अगर आपने ऑप्शन फर्स्ट चुना है कार्बन डाइऑक्साइड तो राइट राइट आंसर होगा सी ओ टू क्या है, ओ टू से भारी होती है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करें, देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने है। कहता भारत में वायु प्रदूषण निरोध एवं नियंत्रण नियम उन्नीस सौ इक्यासी में लागू हुआ, लेकिन इसमें डैश में संशोधन कर शोर को वायु प्रदूषण के रूप में सम्मिलित किया गया है। तो कब किया गया है, राइट आंसर आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर अगर थर्टीन की बात करें तो अगर आपने ऑप्शन फर्स्ट चुना है उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में तो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपके सामने क्या है, मैथ का है। कहता मयंक एक वस्तु की विक्रय कीमत दोगुनी कर देता है तो लाभ चार गुना हो जाता है, मूल्य लाभ परसेंट ज्ञात कीजिए विक्रय कीमत बढ़ाने से पहले। जब भी ऐसी आपको सिस्टम दिखे याद रखिएगा सबसे सिंपल फार्मूला आपको बता रहे हैं। अब यहाँ पे माना क्रय मूल्य एक्स है तथा विक्रय मूल्य वाई है, ये तो फार्मूला लगाओगे। अब यहाँ पे चार गुनी हो रही लाभ, तो यहाँ पे विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, अरे विक्रय मूल्य बड़ा होगा तभी तो क्रय मूल्य इक्वल टू क्या है, दो गुनी क्या कीमत विक्रय मूल्य के माइनस एक्स हो गया। इसको हल करेंगे तो चार वाई माइनस चार एक्स इक्वल टू क्या होने वाला, two y minus x. X को इधर लाइए और वाई को इधर ले जाइए, तो चार में से दो जाएगा दो वाई, और यहाँ पे क्या होने वाला, ये भी माइनस है, इधर जाएगा प्लस हो जाएगा तो क्या हो जाएगा तीन एक्स। अब यहाँ से तीन एक्स और एक्स वाई का अनुपात निकालेंगे तो यहाँ पर मिलने वाला दो अनुपात है तीन। अब वहीं पे लाभ की बात करें तो इसमें से घटा दीजिए वैल्यू वन, लेकिन किस पे हुआ छोटे पे, तो दो गुणे सौ परसेंट कर लीजिए और सौ से काटेंगे दो से पचास परसेंट आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा। कहता है इन संख्याओं में से कौन सी ग्यारह से विभाज्य है, तो राइट अच्छा ग्यारह से विभाज्य है, आपको पढ़ा चुके हैं विभाज्यता का नियम शायद नहीं पढ़ाए हैं तो चलिए देख लीजिए। याद रखिए ग्यारह से विभाज्य मतलब पहली को जैसे एक दो तीन चार मैं लिख रहा हूँ संख्या, ये संख्या मान लीजिए। अब इसको दोनों को जोड़ना है, इनको कोई फिर जोड़ना है, इनसे फिर इसका इससे एक एक छोड़ के जोड़ना है। अब इनको जोड़ने के बाद इसमें से घटा देना, अगर आपको वैल्यू जीरो आती है तो ग्यारह से विभाज्य है, अगर ग्यारह आता है तब भी विभाज्य है। अब देखते हैं क्या आता है। यहाँ पे क्या है, आपको सबसे सिंपल करना है। इन सारे क्वेश्चन को हल करते हैं, देखते हैं। चार तीन सात, सात छः तेरह, तेरह आठ कितना होता है, इक्कीस हो जाएगा। बस इक्कीस माइनस पाँच तीन आठ, आठ सात पंद्रह, पंद्रह सात, पंद्रह सात हो जाएगा आपका बाईस। ये तो नहीं होने वाला, ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा। बी की तरफ चलते हैं, देखते हैं क्या होने वाला है। कहता चार चार आठ, आठ नौ सत्रह, सत्रह चार इक्कीस, इक्कीस हो गया। यहाँ पे चार छः दस, हाँ ये होगा चार छः दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह दुई सत्रह, माइनस ये भी तो नहीं होगा। अगर वहीं सी की बात करें देखते हैं क्या होने वाला। सी को उठाया जाए चार दो छः, छः एक सात, सात पाँच बारह, बारह हो गया इसका, है ना। एक मिनट अच्छे से हल करते हैं, देखते हैं। चार दो छः, छः एक सात, सात पाँच बारह, बारह हो गया। यहाँ पे बात करें तो नौ तीन बारह, बारह सात उन, बारह सात उन्नीस, उन्नीस चार तेईस। हाँ अब तेईस में से बारह घटा दीजिए, मिलने वाला आपको ग्यारह। हमने कहा था या तो जीरो आना चाहिए या तो ग्यारह, मतलब आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा right answer. Question number sixteen की बात करते हैं, देखते हैं क्या है। अच्छा सिक्सटीन है यार, वो मिट गया लगता, देखिएगा ध्यान से। कहता है रितेश ने एक पुरानी बाइक खरीदी, तीन मालिकों के माध्यम से गुजरने के बाद बाइक का मूल्य पचास परसेंट बढ़ जाता है। मतलब कोई मूल्य एक सौ रुपये में खरीदता है तो तीन मालिक इसके, एक दो तीन, मतलब तीन दुकानदार के कारण पचास परसेंट उसका मूल्य बढ़ जाता है। यदि पहले मालिक और दूसरे मालिक को क्रमशः दस परसेंट और तीस परसेंट लाभ मिलता है, तो तीसरे मालिक को कितना लाभ मिलेगा? तो क्वेश्चन बहुत लंबा प्रोसेस में है, ठीक। अब यहाँ पे ध्यान समझिएगा, पहले को मिल रहा है एक सौ दस, क्योंकि सौ प्लस करेंगे एक सौ दस, एक सौ दस एक्स, अब गुणे करेंगे एक सौ तीस, क्योंकि इसका तीस मिल रहा है, गुणे सौ। अब यहाँ से डबल जीरो डबल जीरो खत्म, इसको हल करते हैं तो यहाँ पे मिलने वाला एक सौ तिरालीस बटे सौ, एक सौ तिरालीस बटे सौ एक्स इसका मिलने वाला है, और सेकंड एक सौ पचास बटे एक्स है। अब यहाँ पे बने एक सौ पचास एक्स माइनस एक सौ पचास सौ एक्स माइनस एक्स एक सौ तिरालीस बटे सौ एक्स, यहाँ पे घटाएंगे तो एक सौ पचास में से एक सौ तिरालीस सात बटे सौ एक्स हो जाएगा। अब सात बटे सौ है, अब देखते हैं, सॉरी स्टूडेंट थोड़ा सा, अब यहाँ पे क्या आने वाला, सात बटे, अब कितने हो रहा है, एक सौ तिरालीस सबसे छोटा है, है ना। अब गुणे क्या कर दो, सौ कर दो, सबसे सिंपल। और सात से काटेंगे, सात से कटेगा नहीं, आपको जब डायरेक्ट भाग देने वाले हैं तो सात सौ बटे एक सौ तिरालीस हो जाएगा। मतलब चौदह पहाड़ा पड़ी, चौदह अट्ठाईस, चौदह बयालीस, चौदह चौको छप्पन, मतलब ऑप्शन नंबर सी होने वाला, चौदह चार दशमलव नौ परसेंट आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात करें, ध्यान से देखिएगा। कहता है यदि एक त्रिभुज की कोणों का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात सात है तो सबसे बड़े कोण एवं सबसे छोटे कोण के योग का सबसे छोटे कोण का अनुपात भी ज्ञात करना है, योग फिर उसके बाद अनुपात। अब सबसे सिंपल क्वेश्चन है, पहले तो मान निकाल लेते हैं। अब दो तीन दो तीन पाँच पाँच सात बारह, बारह की वैल्यू एक सौ अस्सी, क्योंकि तीन अंतःकोणों के योग एक सौ अस्सी, पंद्रह से काटेंगे, एक की वैल्यू हो जाएगी बारह। अब आपसे कहा दोनों के योग, मतलब दोनों पहले बड़े और छोटे, छोटे का बारह बारह दूनी चौबीस हो जाएगा, प्लस बड़े क्या है बारह सत्ते चौरासी अनुपाते, अब उसके क्या कर रहा है योग का सबसे छोटे कोण से, तो इसका अनुपात सबसे छोटे कोण क्या है चौबीस है, है ना। इसको जोड़ लेते हैं, ऐड करते हैं तो देखते हैं क्या होने वाला है, आठ होने वाला है, आठ दो दस हो जाएगा, इक्वल टू चौबीस हो जाएगा, एक सौ आठ अनुपात चौबीस होने वाला, सॉरी। यहाँ पे देखते हैं दो तीन सात, दो तीन पाँच, पाँच सात बारह हुआ ना, बारह की वैल्यू एक सौ अस्सी है। अब यहाँ पे एक की वैल्यू पंद्रह आ जाएगी, हमने सोचा इसकी, तो एक की वैल्यू क्या बारह करने बारह और यहाँ साठ होने बारह, सॉरी पंद्रह होगी, वेरी वेरी सॉरी, एक की वैल्यू कितनी होनी पंद्रह होगी। अब यहाँ पे क्या है इसकी दो की वैल्यू निकालेंगे, पंद्रह दूनी तीस हो जाएगी और प्लस क्या है सात की वैल्यू निकालेंगे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच। अब इसका पूरे का अनुपात क्या है तीस से अनुपात है, तो यहाँ पे क्या लेंगे ऐड, एक सौ पैंतालीस होने, एक सौ पैंतीस होने वाला है, एक सौ पैंतीस अनुपात सबसे छोटा कोण क्या मिला है, दोनों कोण का योग कह रहा है सबसे छोटे कोण का योग के अनुपात का। अब देखते हैं क्या है जो अनुपात मिलने वाला है एक सौ पैंतीस होने वाला है अनुपात, अब कह रहा है बीच वाले से एक सौ एक सौ पाँच से, तो यहाँ से जो मान निकलेगा अब काट देते हैं क्या से पंद्रह से, तो पंद्रह पंद्रह नौ एक सौ पैंतीस और पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, नौ अनुपात सात देखते हैं राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सी हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर एटीन की बात करें, ध्यान से देखिएगा, कहता है यदि दो संपूरक कोणों का अनुपात तेरह अनुपात पाँच है, दोनों का अंतर क्या होगा। तो सबसे सिंपल है, दोनों को ऐड कर लीजिए, अट्ठारह की वैल्यू एक सौ अस्सी, क्योंकि संपूरक का मान कितना होता है एक सौ अस्सी, तो एक का मान दस। अब दोनों का अंतर पूछा है तो यहाँ पे हो जाएगा एक सौ तीस, यहाँ पे होना मतलब पचास, है ना। अंतर आप बात करें एक सौ तीस में से पचास घटाएंगे कितना होने वाला आपका अस्सी होने वाला है राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा, ये रहा आपके सामने क्वेश्चन अस्सी से नाइनटीन देखते हैं। कहता है कि एट की पावर टेन मल्टीप्लाई बाई नाइन की पावर टेन और मल्टीप्लाई बाई सेवन की पावर एट के गुणनफल में अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो अभाज्य आपसे कह रहा है मतलब जो सब में क्या है सेम हो। अब देखते हैं क्या है अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो अभाज्य गुणनखंड पहले इसकी दो की पावर क्या हो जाएगी तीन, फिर इसकी पावर दस गुणे फिर तीन की पावर दो गुणे सात प्लस सात की पावर आठ ही रहेगा। हम्म, अब यहाँ पे करेंगे दो की पावर तीस गुणे तीन की पावर चौदह फिर गुणे सात की पावर एट। अब यहाँ पे क्या है, सबको ऐड कर लेते हैं। अब आज गुणनखंड की बात की है ना, तो यहाँ से हुआ था तीस प्लस चौदह प्लस आठ, तीस चौदह चौवालीस, चौवालीस आठ बावन, मतलब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा right answer. Question number twenty की बात करें, ध्यान से देखिए कि कहता है तीन संख्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात छः है तथा उनका मासापा इतना है। अब इन संख्याओं का योगफल क्या होगा, मतलब इनका जो मासा आया इतना आया है, अब योगफल क्या होगा। अब राइट आंसर देखिए कैसे आएगा। अब यहाँ पे इसका मासा पैंतालीस है और इन, इनको ऐड कर लीजिए, दो तीन पाँच पाँच छः ग्यारह। अब ग्यारह की वैल्यू क्या है पैंतालीस है, क्योंकि सब में कॉमन है तो इनका योग क्या हो जाएगा ग्यारह पच्चीस पचपन, हाथ में लगा पाँच, ग्यारह चौक चौवालीस पाँच उनसठ, चार सौ पंचानवे, सॉरी चार सौ पंचानवे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, वहीं पे कहता है एक स्तंभ की छाया की लंबाई चौबीस मीटर कम हो जाती है जब सूर्य का उन्नयन कोण तीस अंश से साठ अंश हो जाता है, स्तंभ की ऊंचाई क्या होगी। ध्यान देखिए क्वेश्चन स्ट्रांग है। अब कहता है उसकी ऊंचाई एक्स, उसकी लंबाई मतलब एक्स मान लेते हैं। अब कहता है दो डिग्री बन रही, दो एंगल पढ़े होंगे तभी कर पाएंगे, नहीं नहीं कर पाएंगे। साठ यहाँ पे, तीस यहाँ पे बनेगा। अब कहता है चौबीस मीटर कम होने पर उसके एंगल क्या है साठ अंश हो रहे हैं। अब यहाँ पे लंबाई ज्ञात करनी है। अब यहाँ से जब टेन की वैल्यू निकालेंगे तो टेन यहाँ से होने वाला है तीस अंश, मतलब चौबीस बटे अंडर रूट तीन टेन का मान मिलने वाला है। ठीक, इस क्वेश्चन को आप अच्छा, अच्छे से हल करिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो हम राइट आंसर बता देते हैं, आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बारह अंडर रूट तीन metre is the right answer. Question हम, हमने हल किया था। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की बात करें, कहता है पंद्रह प्रेक्षणों का माध्य चौदह है तो तीन प्रेक्षणों को शामिल किया गया तो नया माध्य तेरह हो जाता है। तो तीनों प्रेक्षणों का मान तो पंद्रह गुणा कर लीजिए पहले चौदह में, तो पंद्रह चौके कितना, पंद्रह चौके साठ, पंद्रह करने पंद्रह छः इक्कीस, दो सौ दस हो गया। अब कहता है तीन और बढ़ गया तो अट्ठारह हो गया, अट्ठारह गुणा मल्टीप्लाई कर दीजिए तेरह में, अट्ठारह तीन चौवन, हाथ में लगा पाँच, और अट्ठारह करने अट्ठारह पाँच तेईस, दो सौ चौंतीस माइनस इतना बटे क्या है तीन, क्योंकि तीन बढ़ रहे हैं। अब देखते हैं यहाँ पे जो मिलने वाली संख्या हमको क्या है चौबीस, चौबीस बटे तीन मतलब क्या हो आठ हो, अतिरिक्त चौबीस, मतलब आपका माध्य क्या होने वाला, नहीं प्रेषणों का माध्य क्या होगा, औसत माध्य तीन हो, आठ होगा राइट आंसर। ट्वेंटी थ्री की बात करें, कहता है यदि नाइन कॉस ए प्लस बारह साइन इक्वल टू इतना है तो कॉट ए का मान क्या होगा।
अब यहाँ पे ध्यान समझिएगा, इस क्वेश्चन को आप हल करेंगे तो बहुत लंबा प्रोसेस होने वाला है, ठीक। आप इसको अच्छे से हल कर लीजिएगा, ठीक ना। आगे चलते हैं, देखते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। राइट आंसर डायरेक्ट याद कर लीजिए, थ्री, थ्री अपान फोर आने वाला है राइट आंसर। अगर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की बात करें, कहता है कि एक बस कुछ दूरी एक निश्चित गति से तय करता है, यदि एक व्यक्ति उस दूरी का एक तिहाई भाग तीन गुना समय में तय करता है तो व्यक्ति की गति बस की गति का अनुपात। अब यहाँ पे ध्यान समझिएगा, जो अनुपात मिलने वाला है व्यक्ति द्वारा क्या मिल रहा है उसका एक तिहाई कर रहा है ना व्यक्ति, और इसका तीन गुना कर रहा है, तो मतलब ये तीन गुना। अब अनुपात करेंगे तो एक अनुपात है, यहाँ से एक्स से एक्स खत्म, तीन तरीके क्या हो जाएगा नौ होने वाला है, एक अनुपात नौ इधर आपका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे सिंपल क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा राइट आंसर। वहीं ट्वेंटी फाइव की बात करें, ध्यान समझिएगा, कहता है यदि three power x equal to four की पावर वाई इक्वल टू बारह की पावर माइनस जेड है तो three upon x plus three upon y plus three upon z का मान क्या होगा। अब इसके क्या है वैल्यू क्या कर दीजिए आप, वन कर दीजिए। इसको भी आप अच्छे से हल करेंगे तो यहाँ पे मिलने वाला तीन, यहाँ तीन अपन ऊपर में काम करेंगे मिलेगा one upon x plus one upon y plus one upon z. अब इसका मान यहाँ से जब करेंगे तो इसका मान मिलने वाला जीरो, जीरो का भी किसी भी संख्या में गुणा करोगे तो संख्या मिलने वाली जीरो, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। अब देखते हैं आपका जीके के स्टार्ट हो गया क्वेश्चन, ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। कहता भारत के राष्ट्रपति को उनके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व महाभियोग करने के लिए किसकी अनुशंसा अनिवार्य है, तो राइट आंसर आपको बताना है। तो अगर आपने ऑप्शन डी चुना संसद के दोनों सदनों का, तो राइट आंसर हो जाएगा संसद के दोनों सदनों के बिना कुछ नहीं होने वाला, मतलब लोकसभा और राज्यसभा। ट्वेंटी सेवन की बात करें, कहता है भारतीय संविधान में कितने प्रकार के न्यायिक आदेश हैं, तो राइट आंसर आपको बताना है। तो याद रखिएगा संविधान अनुच्छेद बत्तीस के अनुसार, मतलब सर्वोच्च न्यायालय द्वारा तथा अनुच्छेद दो हज़ार छब्बीस के अनुसार कहता है कि इसमें जो आदेश हैं वो आपका क्या है, पांच आदेश हैं, याद रखिएगा। पहला बंदी प्रतिक्ष प्रतिक्षरणकरण, दूसरा है परमादेश, तीसरा प्रेषण, चौथा है प्रतिषेध, पांचवा अधिकार परीक्षा। पांच आदेश हैं, याद रखिएगा न्यायिक के। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की बात करें, कहता है चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ टावर ऑफ विक्ट्री, याद रखिएगा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। टावर ऑफ विक्ट्री का निर्माण किसने करवाया था या किसने बनवाया था?
तो यदि आपने ऑप्शन बी चुना है राणा कुंभा, आपको पता होना चाहिए चित्तौड़गढ़ से संबंधित क्या है, राणा राणा कुंभा है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी द राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की बात करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो हज़ार उन्नीस के एग्जाम में पूछा गया। कहता है स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, यह नारा किसने लिया था, किसने दिया था मतलब। तो अगर आपने ऑप्शन क्या है सी चुना है, बाल गंगाधर तिलक ने, तो राइट आंसर। अच्छा, महात्मा गांधी ने कहा था करो या मरो, याद रखिएगा। इन्होंने क्या कहा था, करो या मरो। और बाल गंगाधर तिलक को क्या कहते हैं जानते हैं, हिंदू राष्ट्रवाद का पिता भी कहा जाता है, याद रखिएगा। सुभाष चंद्र का जो पूछा गया था 2019 में, जय हिंद, क्या पूछा गया था, जय हिंद का नारा किसने दिया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात करें, कहता है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, तो राइट आंसर आपको बताना है क्षेत्रफल के अनुसार। तो अगर आपने ऑप्शन बी चुना है मध्य प्रदेश, तो राइट आंसर हो जाएगा त्रिपल क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जो राज्य है मध्य प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। वहीं थर्टी वन की बात करें, कहता है भारत के किस राज्य के पास सबसे लंबा समुद्र तटीय है, समुद्र तट किसके पास है, तो राइट आंसर आपको बताना है। तो यहीं पे अगर आपने ऑप्शन बी चुना है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो राइट आंसर हो जाएगा गुजरात के साथ। क्या है, गुजरात का जो लंबे तट है इकसठ सौ किलोमीटर है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की बात करें, अब कहता है मिलान कीजिए, निम्नलिखित का मिलान कीजिए, तो मिलान करना आपको राइट आंसर आपको बताना है। यहीं से मिलान कर दीजिए डायरेक्ट, ऑप्शन पे क्या जाने की जरूरत है। तो यहाँ से अगर आपने मिलाती राज को क्या है क्रिकेट माना है, ठीक ना, और क्या है यहाँ पे पूनम को क्या माना आपने, पूनम जो आपकी हॉकी से संबंधित है, पूनम रानी क्या है भारतीय हॉकी के, और ललिता बाबर तीन हजार मीटर लंबी बाधा दौड़ दौड़ी है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात, थर्टी थ्री की बात करें, कहता है सिटीजन एंड सोसाइटी, याद रखिएगा most important question, citizen and society नामक किताब के लेखक कौन है। तो यहाँ से अगर आपने ऑप्शन बी चुना हामिद अंसारी, तो राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा भारत के पूर्व राष्ट्रपति भी रह चुके हैं, उपराष्ट्रपति। तो सिटीजन एंड सोसाइटी के जो लेखक है हामिद अंसारी हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। थर्टी फोर की बात करें, कहता है निम्नलिखित में से भारत का कौन सा पड़ोसी देश अफीम का सर्वाधिक उत्पादक है, तो राइट आंसर आपको बताना है। तो अगर आपने ऑप्शन बी चुना अफगानिस्तान, तो राइट आंसर आप अफीम का जो सबसे ज़्यादा उत्पादक आज से अफीम आपसे अफगानिस्तान हो जाएगा right answer. Question number thirty five की बात करें, ध्यान समझिएगा, कहता है नौ मल्थुसियन सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, तो राइट आंसर आपको बताना है।
नौ मल्थुसियन सिद्धांत, याद रखिएगा नौ मल्थुसियन सिद्धांत जो है आपका संसाधन की कमी से हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। वहीं पे थर्टी सिक्स की बात करें तो कहता है ये भी मिलान करना है आपको, कहता है का मिलान कीजिए। तो यहाँ पे अगर आपने प्राथमिक चुना है तो प्राथमिक क्या है, राइट आंसर हो जाएगा आपका। प्राथमिक की बात की जाए तो यहाँ पे आपका प्राथमिक मतलब मधुमक्खी पालन होता है, और दूसरे की बात की जाए यहाँ पे तो द्वितीय मतलब जूते का कारखाना, और तीसरा आपका क्या है सलाहकारी संस्था होता है। ये आपका मिलान हो गया, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। थर्टी सेवन की बात करें, ध्यान से देखिएगा, कहता है भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य उल्लिखित हैं, तो राइट आंसर आपको बताना है। तो अगर आपने ऑप्शन डी चुना है ग्यारह, तो राइट आंसर मौलिक कर्तव्य की संख्या ग्यारह है, और जानते हैं ये हो जाएगा right answer option number D. Thirty eight की बात करें, कहता है भारतीय संविधान का भाग चार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, तो राइट आंसर आपको बताना है। तो अगर आपने ऑप्शन डी चुना है राज्य की नीति निश्चितता, तो, तो राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा भाग भाग चार जो अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक है राज्य की नीति तत्व हैं, और ये आपका लिया गया है आयरलैंड से, याद रखिएगा। वहीं थर्टी नाइन की बात करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपकी उम्मीद है कि आज क्वेश्चन आएगा जरूर। कहता वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था, तो राइट आंसर आपको बताना है। तो यदि आपने ऑप्शन बी चुना है दयानंद सरस्वती ने, तो राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा दयानंद सरस्वती ने कहा था वेदों की ओर लौटो। वहीं फोर्टीन की बात करें, कहता है देखिएगा टोडरमल किस मुगल शासक के प्रसिद्ध राजस्व मंत्री थे, तो राइट आंसर आपको बताना है। तो टोडरमल अगर आपने ऑप्शन क्या है सी चुना है अकबर के, तो राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा अकबर क्या है ये प्रसिद्ध राजस्व मंत्री थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन की बात करें, कहता है निम्नलिखित में से किस स्थान पर गुरुत्वाकर्षण बल सबसे अधिक है, तो यदि आपने ऑप्शन डी चुना है ध्रुव रेखा पर, तो राइट आंसर हो जाएगा ध्रुव रेखा पर क्या है गुरुत्वाकर्षण जो है सबसे अधिक लगता है। और फोर्टी टू की बात करें, ध्यान से देखिए, कहता है निम्नलिखित में से कौन से यंत्र का प्रयोग आर्द्रता को मापने के लिए किया जाता है। सिंपल क्वेश्चन है। तो अगर आपने ऑप्शन बी चुना आर्द्रता मापी, तो राइट आंसर हो जाएगा आर्द्रता का मापने का जो यंत्र होता है आर्द्रता मापी होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री की बात करें, कहता है रोवर्स कप, याद रखिएगा यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं तो आने वाले हैं। कहता है रोवर्स कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है, तो यदि आपने ऑप्शन ए चुना है फुटबॉल, तो राइट आंसर होगा रोवर्स कप का जो संबंध है फुटबॉल से, और इसकी स्थापना अठारह सौ इक्यानवे में प्रारंभ हुई थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर की बात करें, क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट, कहता है डांडिया लोक नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है, तो डांडिया अगर आपने ऑप्शन सी चुना है गुजरात, तो राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। और गरबा भी गुजराती का है, ठीक। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। कहता है फोर्टी फोर, कहता है एस अगेंस्ट आडज, कहता है एस अगेंस्ट आडज किस खिलाड़ी की याद में कहता है? तो राइट आंसर आपको बतानी। तो यहाँ से अगर आपने ऑप्शन बी चुना है सानिया मिर्जा, तो राइट आंसर हो जाएगा। यस ऑनेस्ट आडज जो है वो सानिया मिर्जा की खिलाड़ी की आत्मकथा है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, देखते हैं क्या है। फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन कहता है स्वयं सहायता समूह। देखिए इस समय चल रहा है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्वयं सहायता समूह, इस समय बहुत ट्रेंडिंग में चल रहा है स्वयं सहायता समूह, बहुत सी गांव की औरतें हुई हैं। कहता है स्वयं सहायता समूह H H S H G में बचत व ऋण गतिविधियों से संबंधित निर्णय कौन लेता है? तो राइट आंसर आपको बताना। तो यदि आपने ऑप्शन सी चुना है समूह के सदस्य, तो राइट आंसर याद रखिएगा समूह के सदस्य ही निर्णय लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन की बात करें, ध्यान देखिएगा। कहता निम्नलिखित में से कौन सा महारत्नों की सूची में नहीं आता? तो राइट आंसर आपको बताना है। तो यहाँ से अगर आपने ऑप्शन सी चुना है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, तो राइट आंसर हो जाएगा, यही आपका महारत्न में नहीं आता है। महारत्न जो कंपनियां हैं जैसे कि एन टी पी सी हैं, एन टी पी सी है आपकी, और ओ एन जी एल हैं, और सेल हैं, और भेल हैं, आई ओ सी एल हैं, और सी I L हैं, और गेल हैं, बी पी सी एल है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट की तरफ। कहता है भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव की प्रणाली किस देश से ली गई है? तो राइट आंसर आपको बतानी है। देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो यहाँ से भी अगर आपने ऑप्शन सी चुना आयरलैंड से, तो राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति की जो चुनाव की प्रणाली ली गई है वो आयरलैंड से, और राष्ट्र की नीति तत्व दो चीज़ें आयरन आयरलैंड से लिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन की बात करें, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहता है अधिकार परीक्षा शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो यहाँ से अगर आपने ऑप्शन सी चुना किस अधिकार से, तो राइट आंसर हो जाएगा। अधिकार परीक्षा का शब्द का जो शाब्दिक अर्थ होता है किस अधिकार से हो जाएगा, option number C the right answer. Question ध्यान से देखिएगा, fifty number question last question है, एकदम ध्यान से देखिएगा वीडियो का। पीडीएफ पाने के लिए क्या है आप कमेंट कर सकते हैं अपना नंबर व्हाट्सएप, मैं पीडीएफ भेज दूंगा। और क्या है चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइएगा और वीडियो बेल आइकन दबा लीजिएगा। कहता है ऐतिहासिक लखनऊ समझौते के निर्माता तथा विख्यातमन होने के लिए हिंदू मुस्लिम एकता के राजदूत की उपाधि से किसने सम्मानित किया गया था? तो यदि आपने ऑप्शन डी चुना है मोहम्मद अली जिन्ना को, तो राइट आंसर हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के जय हिंद, वंदे मातरम।